दोस्तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आप एक iPhone यूजर सो और Instagram को यूज करते हो और Instagram Reels की जो आपकी ड्राफ की वीडियो है वो music के साथ में आपकी गैलरी के अंदर save नहीं हो रही है अगर आप उसको save करते हो तो वहाँ पर उसका जो music है वो आपको नहीं मिल रहा है without music के वो download हो रही है आज की इस वीडियो को देखने के बाद में आपकी ये problem solve हो जाने वाली है अगर आप एक iPhone यूजर सो और आप चाहते हो के हमारी जो draft की वीडियो है Reels की जो draft की वीडियो है वो with music के साथ में हमारी गैलरी के अंदर save हो जाएं तो मेरी इस वीडियो को आपको बिना skip के लाश तक का देखना है मैं आपको इसमें पूरी बात बताऊंगा पूरी बात समझाऊंगा और मैं आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप उनको music के साथ में download और save कर सकते हो अपनी गैलरी के अंदर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजे मेरे नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं IG help YouTube चैनल चैनल पर ने हो तो बाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं तो जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो अभी हम अपने Instagram के अंदर मौजूद हैं हमने इसको open करके रखा हुआ है तो इसी तरह से आपको भी इसको open कर लेना है वैसे तो यह मेरा phone Android है लेकिन तरीका मैं आपको वही बताऊंगा जो हमारी profile होती है उसके अंदर आजाना है तो यहां से profile पर हम जैसे click कर लेते हैं profile पर click करने के बाद मैं reels के option में आते हैं और उसके बाद मैं draft के option पर click करते हैं यह हमारी जितनी भी वीडियो हैं यह सारी वो हैं जो कि हमने draft के अंदर save करके लखी हैं अब यहीं से जितने भी इंस्टाग्राम के यूजर से अपनी वीडियो को गैलरी के अंदर सेव करना चा रहे हैं तो वो यहाँ से जैसे के वीडियो पर किलिक करते हैं कुछ इस तरह से और वीडियो के एडिट पर किलिक करते हैं उपर कॉर्णर में edit पर click करने के बाद में ऐसा interface उनके सामने उनको देखने को मिल जाता है तो guys जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो हमारी यह video चल गई है अब इसको हम gallery के अंदर save करेंगे तो download के option पर यहाँ पर click करेंगे और यह हमारी processing होने के बाद में gallery के अंदर save हो जाएगी हो रहा है और आप इसको कैसे save कर सकते हो तो देखिए इसके अंदर एक new update आया था Reels के अंदर update यह था यहाँ पर mix audio तो इस पर जैसे हम click करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हो हमें यहाँ पर कुछ इस तरह का interface देखने को मिल रहा है तो यह जो mix audio वाला है यह अभी सभी को नहीं मिला है iPhone users को बहुत लोगों को नहीं मिला है जब तक आपको यह mix audio वाला जो update है वो नहीं मिलेगा तब तक आप Reels की drop की वीडियो को music के साथ में अपनी gallery के अंदर save नहीं कर सकते है इस feature से हमारा फाइदा यह होता है कि हम Reels की वीडियो के अगर आवाज नहीं आ रहा है तो उसकी आवाज को यहां से हम up down कर सकते हैं volume को कम ज़ादा यहां से कर सकते हैं तो यहां पर होता क्या है जो Reels की वीडियो हमारी draft के अंदर save होती है उसकी जो आवाज होती है उसको हमें यहाँ से वॉल्यूम को प्लस करके पूरा का पूरा 100% करके तब हम इसको जैसे हम 100% यहाँ से कर लेंगे तो इसकी आवाज आ जाएगे और उसके बाद में यहाँ पर डाउनलोड पर हम जैसे किलिक करेंगे तो यह हमारी जो वीडियो होगी वो मुजिक के साथ में हमारी गैलरी के अंदर सेव हो जाएगी अब बात करते हैं कि अगर आपको यह जो mix audio वाला जो option है यह आपको नहीं मिलाए तो यह आपको कैसे मिलेगा अब मैं आपको बता देता हूँ कि Android के अंदर तो एक option होता है प्ले स्टोर पर जाकर के हम अपने Instagram को बेटा टेस्टर में जोइन कर लेते हैं उसके बाद में हमें यह mix audio मिल जाता है बात अगर हम यहाँ पर करें iPhone की तो iPhone के अंदर ऐसा कोई भी option नहीं होता है तो update कर लिए और आपको यह mix audio वाला option मिल जाएगा अगर आपको update नहीं मिला है तो थोड़ा सा wait कर लिए आपको यह mix audio वाला option बाद में मिल जाएगा जैसे ही आपको यह mix audio वाला option मिलेगा तो आप Reels की जो ड्राफ की वीडियो है उसको music के साथ में gallery के अंदर save कर सकते हो यहां से music को बढ़ाने के बाद में तो जब तक आपको यह नहीं मिलेगा तब तक आप इसको music के साथ में save नहीं कर पाएंगे अगर आप एक iPhone users हो वैसा iPhone users को भी 80% के लगभग लोगों को मिल चुका है आपको बस wait कर लेना है और आपको भी यह बहुत जल्द मिल जाएगा तो mix audio से ही आप अपनी volume को जो है up down करके और range की draft की video को save कर सकते हो gallery के अंदर I hope कि आप समझ गए होंगे कि मैंने आपको क्या बताया है और मैं आपको क्या समझाना चारा हूँ I hope कि आपको यह वीडियो अच्छे लगए और आपके पसंद आएगे तो इसको like करें शेयर करें मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में